आज हमारे साथ मौजूद हैं Iffat Omar, top model, actress और सेलिब्रिटी। लेकिन इनकी एक और पहचान भी है, ये राइट्स एक्टिविस्ट भी हैं और हम आज इनके साथ हमारे माशरे के एक अहम मसले पर बात करने जा रहे हैं जो कि है sexual reproductive health. Thank you Iffat हमें टाइम देने के लिए। इफ़्फ़त, हमारा मीडिया, स्पेशली एंटरटेनमेंट मीडिया, इस तरह के सोशल इश्यूज़ जैसे Sexual Reproductive Health है, इसके ऊपर शऊर उजागर करने के लिए कितना मददगार साबित हो सकता है?
मेरे ख्याल से बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकता है, सिर्फ इसी इशू पे नहीं, किसी भी इशू को उजागर करने के लिए बहुत ज़्यादा कर सकता है। बट पूरे आ, मेरा मतलब है कि मुल्क की तरफ से, हुकूमत की तरफ से इन चीज़ों को पहले प्रायोरिटाइज़ करना चाहिए, हमें समझना चाहिए कि ये कितना ज़रूरी है। अभी तो बुक्स में रिप्रोडक्टिव चैप्टर्स को बच्चों के उसमें से निकाला गया है, तो हम मीडिया पे क्या बात कर सकते हैं। सो, पहले तो इसकी जो सेंसिटिविटी है उसको समझना है और इस बात को समझना है कि किसी भी हेल्थ इशू की तरह ये भी एक सिर्फ हेल्थ इशू है और इसमें कोई बेशर्मी और बेहयाई की और ख़राब करने की दुनिया को बात नहीं है। इनफैक्ट जब तक हम इन इश्यूज़ पे बात नहीं करेंगे, छुप छुप के ये तमाम हरकतें होती रहेंगी और आप कुछ भी नहीं कर पाओगे।
उडारी और जानान जैसी प्रोडक्शंस भी हमारे सामने आई जिसमें चाइल्ड अब्यूज़ के इशू को टैकल किया गया। आपको लगता है कि ये ट्रेंड कंटिन्यू किया जा सकता है अगर हमारा मीडिया चाहे तो?
यार अगर आप वेस्ट भी उठा के देखो, उनके जितने भी इश्यूज चल रहे होते हैं वहाँ पे, वो उसको सटल तरीके से अपनी हर चीज़ में शामिल करते हैं। Be it child abuse, be it Black Lives Matter, be it whatever, जो जिस मुल्क में जो उनके इश्यूज होते हैं वो उनको सटल तरीके से अपने उसमें शामिल करते हैं। हमें बहुत सारी बातें अगर उनकी सीरीज़ देख के पता चलती हैं तो यहाँ के लोगों को कैसे नहीं पता चलेंगी। एक तरीका होता है, एक सटलनेस होती है, आपको यूँ करके ठा करके लोगों के मुंह पे चीज़ें नहीं मारनी होती हैं। अगर मतलब कब से, जब से मैं पैदा हुई हूँ तब से सुन रही हूँ और हम सबको पता है, हम औरतें हैं कि किस इतनी यहाँ पे चाइल्ड अब्यूज़ भी होती है और मॉलेस्टेशन भी होती है और औरतों के साथ भी क्या क्या होता है। सो जब आपको एक बात पता ही है और उसको एक्सेप्ट करें और उसको एक बुराई समझ के या एक प्रॉब्लम समझ के make it part of your life and handle it.
Covid nineteen बहुत अनोखे पहलू हमारे सामने लाया है। पंजाब सेफ सिटी अथॉरिटी के डेटा के हिसाब से डोमेस्टिक अब्यूज़ के केसेस जनवरी से लेकर अब तक बहुत बढ़ चुके हैं, जो कि एक तल्ख हकीकत है। आपको लगता है इस दौरान हमें और भी ज़रूरत है कि हम SRH और मेंटल हेल्थ जैसे टॉपिक्स के ऊपर आगाही फैलाएं?
और ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, पूरी दुनिया में हो रहा है, ये केसेस बढ़ रहे हैं, but people are addressing it. और हम तो घर का मामला कह के कह देते हैं चुप हो जाओ, चुप हो जाओ, लेकिन जब फिर किसी माँ को बेटा मारता है तब आपको पता चलता है कि ओ ये तो बुरी बात है। उतनी ही बुरी बात होती है किसी पे भी हाथ उठाना। और ये जो हर ड्रामे में हम चपेड़ों को इतना बड़ा कर देते हैं और उनको हीरो बनाते हैं। हाँ क्या उसने चपेड़ मारी थी। This is a bad thing, it should not be promoted. आप किसी बच्चे पे भी नहीं हाथ उठा सकते, बड़ा तो बहुत दूर की बात है। It is against the law and it should be.
हम फेसबुक पे एक कैंपेन कर रहे हैं सोल सिस्टर्स पाकिस्तान के पेज पे, हैशटैग है my body is not a secret. इस हैशटैग का मकसद ये है कि औरतें खुल के वो बातें कर सकें जो लैक ऑफ इंफॉर्मेशन की वजह से शायद ज़िंदगी में उनके लिए मुश्किलात पैदा करती रहीं। आपको लगता है कि S R H sexual reproductive health जैसे एक कुदरती अमल को राज बनाने से क्वालिटी ऑफ लाइफ कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है?
राज बनाने वाली मुझे मतलब एक चीज़ कॉमन सेंस होती है, जब आप उसका इस्तेमाल करो तो आपको लगता है कि हैं इसमें राज वाली क्या बात है। It's just my genitals are just my body यार, it's part of my anatomy like yours, ठीक है ना। तो I am not ashamed of my body and my problems, so neither is my daughter. मैंने तो उसको ऐसे ही बड़ा किया है। So I can't relate to it when people say कि उसको छुपाना चाहिए और ये करना चाहिए। और इट्स हाई टाइम यार, बस कर दो ये बातें। मतलब 300, 400, हज़ार साल पीछे क्यों जा रहे हो? लोग तो हर महीने जाके अपना चेकअप कराते हैं, ये इतना इम्पोर्टेंट है। बल्कि हमारी गवर्नमेंट को they should make it free for women and make it compulsory. At least उनको इतना तो कह दो कि चलो छः महीने बाद जाके तुमने अपना गायनी चेकअप कराना है या ये करना है। ये थोड़ी सी अब इस पे काम करना पड़ेगा। कब तक अब चुप रहना है? या तो बता दो कि भाई इस मुल्क में कुछ नहीं हो सकता, इसलिए हम सोच लें कि अब यहाँ रहना है कि नहीं रहना।
आखिरी सवाल, आपको एज अ मदर ऐसे महसूस होता है कि पेरेंट्स को खुल के SRH जैसे टॉपिक से रिलेटेड बातें अपने बच्चों से करनी चाहिए? और ऑल्सो एक माँ होने के तौर पे आपको लगता है कि स्कूल करिकुलम में, एजुकेशन में ये टॉपिक्स शामिल होने चाहिए?
Definitely, definitely it should be part of growing up, knowing your body से बेहतर और क्या हो सकता है यार। Definitely, definitely. My daughter knows everything. अब तो माशाल्लाह she is 20, but I think when she was even 8, she knew a lot of things, and उसके बाद when she was 13, 14, she had full knowledge and everything. And even when she has a period, she can go and ask her father to get her sanitary pad. So it's very normal in my house, very, very normal.
And I think it should be.
Nobody's like, oh, no.
<laughs> बिल्कुल, I think it should be normal with parents as well.
It should be, yaar. Please, our daughters cannot be ashamed of their anatomy or their natural system. They, sh- they shouldn't be.
Thank you so much Iffat, हमें टाइम देने का और हमारे साथ खुल के इस बारे में बात करने का।